देश ने 100 करोर डोजिस का लक्ष पूरा कर लिया है आप खुश होंगे, जश्मन आ रहे होंगे लेकिन चिंता की बात भी है दरसर इस वक देश की सिर्फ 70% वैक्सीन लगाने के लिए eligible आवादी ने ही वैक्सीन की पहली डोज लगाई है लेकिन अब धीरे-धीरे जो स्टडी सामने आ रही है उसमें ये साफ हो चुका है कि वैक्सीन आपको कोरोना से सुरक्षा नहीं देता बलकि कोरोना के घंभीर लक्षणों से सुरक्षा देता है इसके साथ ही चिंता की बात ये है रूस में हालात खराब होते जा रहे है समाचार अजनसी असोसियेटिज प्रेस के मताबिक रूस में एक दिन में 34,000 से जादा नए मामले सामने आए जबकि महामारी से एक दिन में 1,000 लोगों की मौत हो गई रूस में अब तक 2,000,000 से जादा लोगों की महामारी से मौत हो चुकी है जबकि संक्रमितों का आकड़ा 8,000,000 के पार हो चुका है और यही वज़े है कि अब रूस में एक बार फिर से लॉकडाउन लग रहा है लेकिन हम आपको बता दें कि इससे आपका मतलब है क्योंकि रूस भी भारत जितनी ही आबादी को वैक्सीन लगा चुका है आपको बता दें कि रूस की लगबग 32% जनता यानि की 4,5 करोड लोगों का पूर्ण टीका करण हो चुका है लेकिन फिर भी यहां हर दिन आने वाले संक्रमन के मामलों में तेजी आ रही है एक्सपर्ट इसके कुछ कारण बता रहे है पहला कारण ये है कि यहां पर टीका करण की रफ्तार शुरू में बहुत धीमी रही है वो भी तब जब रूस ने चीन के बाद सबसे पहले वैक्सीन को लाउंच किया था दूसरा कारण ये है कि अब भारत की तरह रूस में भी लोग एहतियात कोरोण के खिलाफ नहीं बरत रहे है यानि कि फेस मास्क लगाने में कोता ही बरत रहे है बाजारों में अब जादा भीर देखने को मिल रही है और सोचल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं हो रहा इसी के साथ साथ सरकार ने तमान तरह की पाबंदियां जो शुरू में ही लगा देनी चाहिए थी वो नहीं लगाई और साथ ही सबसे बड़ा कारण है लोगों के बीच वैक्सीन हेजिटेंसी यानि की लोग वैक्सीन लगाने से बच रहे हैं लेकिन सिर्फ साधे चार करोड लोगों ने ही वैक्सीन लगाई है रूस के राश्पती व्लादिमिर पुतिन ने जनता को संबोधित करते हुए कहा कि हमारे पास केवल दो विकल्प है या तो वैक्सीन लगाएं या फिर बिमार पढ़ने और बुरे हालाद जिलने से अच्छा यही है शुरू में रूस की सरकार लॉकडाउन लगाने के लिए राजी नहीं थी लेकिन जिस तरीके से एक दिन में 1000 से जादा लोगों की मौत के मामले सामने आए उसके बाद सरकार ने 30 अक्टूबर से लेकर 7 नवंबर तक पूर्ण तरीके से लॉकडाउन लगाने का फैसला किया है हैरानी की बात यह है कि दुनिया भर में टीका करन अभियान चलाए जाने के बावजूद कोरोना महामारी पर लगाम नहीं लगता रही है अभी भी कई मुलकों में कोरोना संक्रमन से बड़ी संक्या में लोगों की मौत हो रही है अमेरिका में अभी भी औसतन डेढ़ हजार मौते हो रही है सिर्व यही नहीं दराने वाली खबर बिटन से भी आ रही है और आपने वैक्सीन नहीं लगाई है तो वैक्सीन ज़रूर लगवाई है सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें अपने हाथ बार-बार धूरते रहें और फेस मास्क ज़रूर लगाएं चाहे हमारे देश ने 100 करोड का आकड़ा पार कर लिया हो अगर आप भी किसी टॉपिक के बारे में जाना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताएं